हेलो माई यूटूब फैमिली कैसे हैं? आप सब आसा करते हैं सब बहुत अच्छे होंगे तो ये ब्लोग है ये सटरडे का ब्लोग है तो संडे को मैं अपलोड कर रही हूं थोड़ा सा लाइफ बीजी हो गया इस वज़े से नहीं डेली कंटिनू मतलब ब्लोग नहीं आ रही है वड़ जैसे हो रहा ना मैं आप सब्सक्राइब करते हैं तो उमीद है कि आप लोग भी जरूर से देखेंगे मेरे मेनत को और सपोर्ट करेंगे हमारे चैनल पर पहली बार आया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें कि नॉट्विशन को आप लोगों को मिलता रहे है तो अभी मॉनिंग का टाइम हुआ है सब सबसे पहले मॉर्निंग को और कुछ काम में नहीं कर पाती हूं सिर्फ जाड़ू लगा के सबसे बड़ा मतलो टेंसर ना था ब्रेकफास्ट का सुबस तीनों निकल जाते हैं तो उसी का में यहां पर त्यारी कर रही हूं और नल लगके तो बहुत ज्यादा सुविधा हो ग रहे हैं और सुबह सुबह ना समझ ही नहीं आता कि इतना जल्दी जीसे हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं रहता है तो इसिल्ए रोटी तो देना बहुत जरूरी रहता है बच्चों को तो रोटी तो मुझे बनाना है पड़ता है डेली और एक्स्ट्रा से फिर में क्या बनाओं कुछ समझ नहीं आता तो यहां पर लक्ष ब्रस करके आ जाता है तो उसे में हॉलिस रोटी दे देती हूं गर्मागर में रोटी पहलों से सेख देती और साइड़ चूले पर मैंने पानी चड़ा दिया है नहाने के लिए आते आते उसे साम हो जाता तो काफी लेट हो करती है तो ऐसे होता है किचन का काम पर छोड़ शोड़ के हमें बीच में जाना पड़ता है तो रोटी के साथ मैं सोच रहे थी आज क्या दूं कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या सबजी दूं सबजी रोटी डेल जली बच्चे कितना खाएंगे तो यहां पर टामाटर कु तो थोड़ा सा कर तीखा नहीं रहेगा तो अज़न जी नहीं खाएंगे इसलिए मुझे ऐसा मतलब सब को हिसाब से बनाना पड़ता और मिर्च में एक ही डाली हूं इसलिए और चेनिये थोड़ा सा ज्यादा यूज करूंगी तो बच्चे भी आसाने से यहां पर खा लें तो रोटिया हमारे सारे पक चुकी है और यहां पर चटनी भी बस लगभग रेडी है तब तक आयुशी आ जाती है उसे भी मैं होलेस रोटियां पर दे देते हूं पिर अभी इनका टीफिन जो है वो रेडी करना है तीनों का टीफिन साड़े छे बज़े तक मुझे कंप्लीट करना होता तो अभी लोका नास्ता है साबसे बनाए अभी ममी पापा का ब्रेकफास्ट आटा तो गुथा हुआ है ही बस रोटियां सेंकनी है तो फिर थोड़ा लेट में जैसे पापा साड़े साथ पौन्याट में नास्ता करते है है मुझे के थोड़ा लेट होता पूजा पाट करती है तो इसलिए बच्चों का सबसे बना देते हैं तीनों का उसके बाद फिर हम लोका अलग से हम बनाते हैं आटा अर लगे रहता तो नहां हुआ कर फिर दोपर का खाने का में त्यारी करती है तो यहां पर थोड़ा-थो थोला लिया हुआ है देखिए और कंदे पर अपना भारिस अभेग भी टांगा हुआ है तो चलिए लक्ष को यहां पर बाइवाई कर देते हैं और अभी ना मोसम समझ ही नहीं आ रहा है तीन देनों के बाद दूप निकली है तो सुबह बारिश और उसके बाद अभी धूफ अलकल कर दे रहा ना तो ठंड भी लग रही है तो जैसे भी वह बारिस हो या फिर ठंड हो लेकिन हमारा काम तो कभी रूप नहीं सकता है ना तो बेटा यहां पर चला गया है उसके बाद बेटी का ड्यूटी यहां पर मेरा शुरू हो गया है और सच बोलू ना हरे खौज सवाइब को ऐसे ही कटनाई का सामना करना पड़ता हो गया ना अभी तक मैं यह प्यकिन नहीं किजेगा मैं अभी तक मॉनिंग डिंक तक नही ली हूं बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता यहां तक बातरूम तक जाने के मुझे टाइम नहीं मिलता सुबह इतना हड़ बड़ी हड़ी सब चीज मुझे करना पड़ता है जब बच्चे सब चले जाते ना उसके बाद फिर आराम से मैं मॉनिंग ड्रिक लेती हूं फ्रेश बारिश के वज़े से सारे जो नहीं सुखे थे कपड़े नो खटिया पर में डाल दी हूं यहां पर ताकि हावा से यह सुखेंगे और थोड़ा सबस धूप निकला हुआ है कड़ा लेकिन तो अपर से फिर वापस मौसम बादर वाला कर देता है तो मैं अभी तक जो सब्सक्राइब बाहर में डाली नहीं हो सुखने के लिए मोसम देख रहे तो सबसे पहले बच्चों को जाने करें में रूम को क्लीन करती हूं जुठे बरतन में करें नहीं निकाले थे रूम पे था तो सभी को में निकाल दूँगे और दोनों घर को घर तो पुशना जरु तो इसलिए मुझे अभी अंगन को भी होना होगा बाहर से गाड़ी वेगर आते हैं तो धूल मट्टी कच्रा सब आता है और यह तो आंगन ने हमारा घर का अंगन दिया बत्ति सुबा साम होता है तो बाहर में से कच्रा रहने से विल्कुल अच्छा नहीं लगता है तो इसलि हुआ है तो एक साइड से ही में सारे काम करती हूं आधा इधार आधा उधार उसे में गड़बर गड़बर सा मुझे लगता है और करते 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 हो जाती है टाइम रफर्ष करने तक मुझे साड़े गार ऐसा कुछ टाइम हो ही जाता है तो उधर का काम मेरा हो गया है कंप बाहर दोती हूं ज्यादा थोड़ा बरतन रहते हैं तो बाहर में दोती हूं तब बरतन को में डाल दी हूं बाहर में और यहां पर तब तक किचन को में जाड़ू पच्छा लगा लूँगी मेरा किचन का काम भी कंप्रेट हो गया है रूम का भी और अभी मैंने मौसम थोड़ा से देखा कि हाँ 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 चल रही है तो मैंने शुचा कि चली अभी रिक्ष लिया जा सकता है तो सारे कपड़े को मैं निकाल ली हूं रूम से और एक टब करीब ऐसा कुछ कपड़ा था और इधर वाले टंगने पर मैं डाल दी हूं सभी कम से कम हावा से सुखेंगे धूप तो है नहीं हावा चल रही है तो हावा से सुखेंगे और थोड़े थोड़े देर बाद दे रही थी तो सुबह से इसलिए नहीं निकाली क्योंकि रिक्ष लेना नहीं है जो कपड़ों स तो थोड़े बात पानी निकले हैं तो वो भी ने तो फिर पूरा भींग जाते हैं तो सुबह सरसा कुछ लग नहीं डाता कि दूप वेगरा देंगे लेकिन अभी मोसम साफ किया हुआ है हावाई चल रही तो सारे कपड़े इधर में में डाल दियों और उसके बाद अभी हुआ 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 हNiceुआ हुआ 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 है हुआ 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 जय चपर लिग बेघ जलो च एंदेगे अर भी अंते है जले च्वण रहत हPRISA ऑन से तो यट चर Vari है तो आज अंडा करी की फर्माई से हमारे घर में अंडा करी बनाओंगे अंडे के मैंने उबाल लिया है फिलका अटा लिया है अब ड्रेक फास में करूंगे सब्सक्राइब बना लेती हैं अब दाल पर ही मैंने आलू को अबाल लिया है अब पपाप ममी एक मुझे खाते हैं तो उसे साब के मुझे 11-11 खाना चढाना करता है तो यहां पर पाने गर्म हो गेते मैंने चावल डाल दिया है और बगल वाले चुले पेजोय में अंडे को फ्राइब कर लूँगी शिलका मैंने पहले ही उतार लिया है अंडा करी अज़न जी तो बोले कि गरम हमा बहात अंडा करी बणा तो दाल मैंने पहले ही बना लिया था अजसे में की आलो भाला का इस मह मतलब गरम मासाला में अभी श्रिप नहीं डाले वाकि मैंने पैलोट का सब्य मसाला डाला हुआ है और हज़ी पाउडर डाला हुआ है यहां देखिए हमारा अंडा करी रेडी हो गया है इतने में दाल को भी पर लगा लिया है देखे गिरिंटी रखा हुआ पी नहीं हुआ हमारा भात भी हो गया तो नमारा असाब लेची हुआ सारा खाना वेगर हमारा कंप्लीट हो चुका है अंडा करी बना है और दाल भात सिंपल सा हमारा खाना है यहां पर थोड़ी थोड़ी अभी धूप लग रही थी तो मैं कुर्सी बाहर ले आई हूं खाना बना बना के थोड़ा मैंने बस नास्ता कर लिया हलका फुलका सा चना खा ली हूं और यहां पर अभी में ग्रिंटी पी रही हूं तो अभी करते करते ना यह ग्रिंटी अभी में ले रही हूं कितना बारा बच के कुछ ऐसा कुछ हो रहे है टाइम तो करते करते फ्रेंड लेट हो ही जाता है तो यही था मेरा आज का छोटा सा ब्लॉग थोड़ी भी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेर सब्सक्रा हूं पलक करते हैं